आज हम बनाएंगे बीकानेर की बहुत ही फेमस रेसिपी goond paak। Goond paak एक winter special recipe है जो सिर्फ सर्दियों में ही बनती है और ये काफ़ी सीक्रेट रेसिपी है। ज़्यादा लोगों को gond pak बनाना नहीं आता, लेकिन gond pak एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी है और ये बहुत ज़्यादा healthy है जो कि विंटर्स में आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम gond pak के लिए gond को फ्राई करेंगे। तो हम उसके लिए कढ़ाई में डालेंगे लगभग आ-, एक कप ghee, और जैसे ही ghee थोड़ा गर्म हो जाएगा हम इसमें gond को डालेंगे। तो यहाँ हमने एक कटोरी gond लिया है जिसको हम आधा आधा करके फ्राई करेंगे। आपको ghee को बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है और उसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करना है ताकि जब भी हम इसमें gond डालें तो वो डालते ही अच्छे से फूल जाए। तो इसको बस एक मिनट तक ऐसे चलाना है और ये बहुत अच्छे से फूल जाएगा। और इसको फिर हाथों हाथ जलने से पहले बाहर निकाल लेना है क्योंकि ये बहुत जल्दी जलना भी स्टार्ट हो जाता है। तो हम इसको जल्दी से बाहर निकाल लेंगे। आप चाहे तो gond थोड़ा कम भी ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये gond pak है इसलिए इसमें gond एक कटोरी हमें डालना पड़ेगा। और सर्दियों में gond खाना काफ़ी healthy होता है। तो हम इसको अच्छे से बाहर निकाल लेंगे और जो बचा हुआ आधी कटोरी gond है उसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हमने सारा gond अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम काली मिर्च को फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमने दो चम्मच काली मिर्च लिए। काली मिर्च डालना बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे ही अच्छा टेस्ट डेवलप होता है gond pak का। तो हम काली मिर्च को बहुत हल्का सा फ्राई कर लेंगे एकदम गर्म ghee में। तो हमने सारी काली मिर्च को फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें बादाम को फ्राई करेंगे। तो यहाँ हमने आधा कटोरी बादाम लिए जिसको भी बहुत हल्का सा हम फ्राई कर देंगे। बादाम बहुत जल्दी फ्राई होती है इसलिए इसको सिर्फ एक मिनट के लिए चलाते हुए फ्राई करना है हमें। तो आपको ये तीनों चीज़ें फ्राई करनी है, लेकिन इन ती-, तीनों को साथ में फ्राई नहीं करना है, इनको अलग-अलग ही फ्राई करना है, बादाम को, gond को और काली मिर्च को। तो इसको भी अब हम बाहर निकाल लेंगे। तो हमने सारी चीज़ों को फ्राई कर लिया है। अब हम सूखे नारियल को कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है एक बड़े साइज़ का सूखा नारियल होता है जिसको हम गट कहते हैं वो। आप इसमें जो नारियल का बाज़ार वाला बुरादा आता है वो बिल्कुल यूज़ मत करना क्योंकि उससे टेस्ट ख़राब होगा। तो अच्छा ये अच्छे टेस्ट के लिए आप ऐसे नारियल को हाथ से कद्दूकस करके डालें। तो जिस ghee में हमने वो सब फ्राई करा था उसी में हम थोड़ा ghee और डाल देंगे। तो ये लगभग आधा किलो हमने ghee ले लिया है टोटल। जैसे ही ghee अच्छे से गर्म होगा हम इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ ल-, हमने लगभग आधा किलो गेहूं का आटा लिया है।
और इसको घी में डाल के हम अच्छे से भूनेंगे। तो स्टार्टिंग में गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम पे इसको सेकेंगे तो ये अच्छे से नहीं सेकेगा, जलना स्टार्ट हो जाएगा और आधा कच्चा रह जाएगा। इसलिए आप हमेशा आटे को लो फ्लेम पे ही सेकें। अगर आपको लगे कि इसमें घी थोड़ा कम है तो आप इसमें एक दो चम्मच और घी ऐड कर सकते हैं। तो हमने आटे को लगभग हाफ सेक लिया है। इसको सेकते हुए दस पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी सूजी और सूजी डालने के बाद हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को थोड़ा मीडियम करके हम इसको 10 मिनट तक और सेकेंगे ताकि सूजी आटा दोनों अच्छे से सिक जाए। सूजी डालने के बाद आटा थोड़ा फूलना स्टार्ट हो जाता है, तो गरम-गरम आटे में सूजी भी बहुत जल्दी सिक जाएगी। तो हम इसको लगभग सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे। तो हमारा आटा और सूजी अब लगभग सिक गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा किलो मावा, क्योंकि हमने आधा किलो आटा लिया था इसलिए हम इसमें आधा किलो मावा ऐड करेंगे। और मावा डालने के बाद मावे को अच्छे से दबा दबा के हम आटे में बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे और मावे को भी थोड़ी देर सेकेंगे, लगभग दस मिनट तक हम मावा डालने के बाद इसको और सेकेंगे। मावा डालने के बाद आपकी, आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई करना है ताकि मावा अच्छे से सिक जाए और इसको बहुत अच्छे से दबाना है ताकि मावे की कोई भी गुठलियाँ नहीं रहे। goond paak की रेसिपी बहुत लोगों को नहीं पता, लेकिन इसको बनाना बहुत आसान है और अगर आप ये सारे स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका goond paak बहुत हलवाइयों जैसा टेस्टी बनेगा और बहुत आसानी से बन जाएगा। तो फाइनली इसको हमने लगभग दस पंद्रह मिनट मावा डालने के बाद सेक लिया है। अब ये बिल्कुल अच्छे से सिक गया है। तो हम अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, लेकिन गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद भी इसको थोड़ा सा चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। तो अब हम इसको उतार के साइड में रख लेंगे और अब हम इसके लिए चाशनी को तैयार करेंगे। तो यहाँ हम लेंगे लगभग सात सौ ग्राम चीनी और उसमें उसका आधा पानी डाल देंगे और इसके बाद गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई करके हम इसके लिए चाशनी बनाएंगे। goond paak के लिए हमें बहुत गाढ़ी चाशनी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन चिपचिपी से थोड़ी ज़्यादा, लगभग आधे का तार की चाशनी की ज़रूरत होती है हमें goond paak के लिए। लेकिन अगर आपने चाशनी को थोड़ी कड़क कर दिया तो goond paak बिल्कुल जम जाएगा और वो अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए चाशनी बनाना और ध्यान से बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको बिल्कुल आधे तार की चाशनी चाहिए। तो अब मैं तार चेक करके बताता हूँ। तो ये बहुत हल्का सा इसमें तार बन रहा है, इसका मतलब ये हमारे आधे तार की चाशनी तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके गरम-गरम चाशनी को हमारे सिके हुए आटे में डाल देंगे और इसको हल्के हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। चाशनी को हमें एक साथ सारी नहीं डालना, थोड़ी थोड़ी करके इसको मिक्स करते हुए बाकी सारी चाशनी को भी हम इसमें मिला देंगे। जैसे जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे, जो गरम गरम आटा सूजी है वो सारी चाशनी एब्जॉर्ब कर लेंगे। इसको हमें एक दो मिनट तक बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये अच्छे से मीठा हो जाए और चाशनी मिक्स हो जाए। तो अब इसमें चाशनी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमने तैयार करे थे वो सारे हम इसमें डाल देंगे। तो ये फ्राई किया हुआ gond, बादाम और काली मिर्च वो हम इसमें सारा डाल देंगे। और जो हमने नारियल को कद्दूकस करा था, सूखे नारियल को, वो भी इसमें डाल देंगे। आप थोड़ा सा ऊपर से गार्निश के लिए ये सब बचा सकते हैं। तो ये सब डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो अब हमारा gond pak तैयार है। ये बहुत इजी रेसिपी है, आप अगर एक बार बनाएंगे तो बहुत अच्छा बनेगा और आपको बनाना आ जाएगा। तो एक बार सारे स्टेप फॉलो करके इस सर्दी gond pak ज़रूर ट्राई करें। इसको बनाना बहुत आसान है, बहुत आराम से बन जाता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।